हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कि आप ग्रो में कोई भी स्टॉक को बाय और सेल कैसे कर सकते हैं। तो आपको सबसे पहले groww app लॉगिन कर लेना है। जैसे ही आप लॉगिन करते हैं तो आपके सामने ये डिस्प्ले शो होगी। तो इस डिस्प्ले में यहाँ पे आप कोई भी स्टॉक सर्च कर सकते हैं। यहाँ से आप वॉच लिस्ट के अंदर ऐड कर सकते हैं। मैंने वॉच लिस्ट कैसे ऐड करती हैं ये एक वीडियो पहले से बना रखी है, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आप कोई भी स्टॉक को सर्च करने के लिए यहाँ पे आपको ऑल स्टॉक का बटन दिखाई देगा, तो आप यहाँ पे ऑल स्टॉक के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप ऑल स्टॉक के ऊपर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने ये डिस्प्ले शो होगी। यहाँ से आप कोई भी स्टॉक, जैसे यहाँ पे आपको रिलायंस इंडस्ट्री का स्टॉक दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको टीसीएस का, यहाँ से एचडीएफसी बैंक, इस तरह से कोई भी आप स्टॉक को बाय कर सकते हैं। यहाँ से आपको इस तरह से आपको स्टॉक दिखाई देगा। यदि आप कोई ऐसा स्टॉक सर्च करना चाहते हैं जो कि यहाँ पे ऑल स्टॉक के अंदर नहीं है, जैसे मैं यहाँ पे सर्च और यहाँ पे आपको सर्च का ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे आप सर्च कर लेंगे। जैसे मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ, मैं यहाँ से येस बैंक का स्टॉक को सर्च कर लेता हूँ, या कोई भी आप स्टॉक को सर्च कर सकते हैं। जैसे ही येस बैंक के ऊपर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने ये डिस्प्ले शो हो जाएगी। इस डिस्प्ले को यहाँ से आप वॉच लिस्ट के अंदर भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ से आप कलर करने के बाद ये वो आपकी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड हो जाएगा। तो यहाँ से आपको बाय के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे बाय के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये डिस्प्ले शो होगी। यहाँ से आप डिलीवरी के अंदर बाय कर सकते हैं या फिर इंट्राडे के अंदर बाय कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको कुछ एडिशनल सेटिंग दे रखी है। जैसे यहाँ पे आपको यहाँ पे एडिशनल सेटिंग है, तो यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप रेगुलर ऑर्डर या स्टॉप लॉस लगा सकते हैं या फिर ईयर का जीटीटी ऑर्डर लगा सकते हैं। इस तरह से आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। आज मैं आपको सिंपल तरीके से बताऊंगा किसी भी स्टॉक को बाय और सेल कैसे करते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ से मैं यहाँ से डिलीवरी या इंट्राडे सेलेक्ट कर लूँगा। जैसे मैं डिलीवरी सेलेक्ट कर लेता हूँ तो यहाँ पे आपको क्वांटिटी ऐड कर देनी है। यहाँ पे आपको एनएससी और बीएससी दो दे रखे हैं। जैसे आप यहाँ पे एनएससी शुरू में है तो आप जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो ये बीएससी हो जाएगा। इस तरह आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं एनएससी सेलेक्ट कर लेता हूँ तो यहाँ पे मैं क्वांटिटी पुट कर दूंगा। उसके बाद यहाँ पे ट्रिगर प्राइस का ऑप्शन है कि आप ट्रिगर प्राइस डालना चाहते हैं या नहीं। यदि आप ट्रिगर प्राइस नहीं डालना चाहते तो यहाँ से आप इसको एंटर, यहाँ से आप रेगुलर ऑर्डर कर देंगे, कंटिन्यू कर देंगे तो यहाँ पे आपको मार्केट शो हो जाएगी। तो यहाँ से आप मार्केट भी लगा सकते हैं, यहाँ पे और लिमिट प्राइस भी लगा सकते हैं, जो कि अभी मार्केट है मैं यहाँ से लिमिट कर देता हूँ तो यहाँ पे आप लिमिट पुट कर देंगे। जैसे ये अभी स्टॉक का प्राइस पंद्रह रुपये पचपन पैसे चल रहा है तो आप यहाँ से पंद्रह रुपये भी पुट कर सकते हैं कि मैं पंद्रह रुपये आएगा तब इसको बाई कर लूँगा। तो यहाँ से मैं मार्केट सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो जो मार्केट का रेट है वो उसके अकॉर्डिंग आप बाई कर लेंगे। तो यहाँ से आप बाय के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप बाय के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपका बाय हो जाएगा। यहाँ पे सक्सेसफुल दिखा रहा है कि आपका ऑर्डर बाय हो गए। यहाँ से आप ऑर्डर डिटेल भी चेक कर सकते हैं कि आपका ऑर्डर एक शेयर है, यस बैंक का शेयर है, बाय डिलीवरी आपने डिलीवरी के अंदर रेगुलर के अंदर बाय किया है और एवरेज प्राइस है इसका पंद्रह रुपये पचपन पैसे। आपको एक्सचेंज के अंदर एनएससी है, वैलिडिटी है इमीडिएट। तो इस तरह से आप यहाँ से चेक कर सकते हैं कि आपका ऑर्डर लग गया है नहीं। यहाँ से ऑर्डर लगने के बाद यहाँ पे आपको सक्सेसफुल दिखा रहा है कि आपको सत्ताईस सितंबर 2022 को ग्यारह बज के बारह मिनट पे आपको बाय किया है। इस तरह से आप यहाँ से चेक कर सकते हैं कि आपका ऑर्डर किस तरह से शो होगा। इसके होने के बाद यहाँ से आप यहाँ से डैशबोर्ड के अंदर आप देख भी सकते हैं कि आपने यस बैंक का एक स्टॉक बाय किया है। तो यहाँ से आपको यस बैंक का स्टॉक दिखाई देगा। यहाँ से आप इसका प्रॉफिट देख सकते हैं कि कितना प्रॉफिट है और कितना लॉस है। जैसे यहाँ पे इन्वेस्टेड अमाउंट है पंद्रह रुपये पचपन पैसे और करंट है इसका पंद्रह रुपये पचपन पैसे और टोटल रिटर्न यहाँ से आपको रिटर्न भी मिल जाएगी कितने परसेंट आपको रिटर्न मिली है। इस तरह से आप स्टॉक बाई कर लोगे तो यहाँ से आपको डैशबोर्ड के अंदर ये स्टॉक शो हो जाएगा। डैशबोर्ड के अंदर आप यदि स्टॉक को बाई कर लिया है और आप इसको सेम डे सेल करना चाहते हैं तो इसको आपको इंट्राडे के अंदर सेल करना पड़ेगा। यदि आपने कोई भी स्टॉक डिलीवरी में बाय किया और उसको आप उसी टाइम सेल करना चाहते हैं तो वो इंट्राडे के अंदर चला जाएगा। इंट्राडे में जाने के लिए आपको इंट्राडे चार्ज लगता है। तो इंट्राडे चार्ज जैसे आपको बीस रुपये पर बाइंग और बीस रुपये पर सेलिंग के ऊपर चार्ज देना पड़ता है। ये इंट्राडे की कॉस्ट होती है। इंट्राडे के ऊपर चार्ज आपको यानी पर ऑर्डर के साथ जीरो रुपये zero zero point zero five के हिसाब से या बीस रुपये आपको पे करना पड़ेगा। इस तरह से आपको यहाँ पे चार्ज लगता है और उसके ऊपर एटीन परसेंट जी एस टी आपको पे करना पड़ेगा। और इसी के अकॉर्डिंग आपको zero point zero two five के हिसाब से एस टी टी चार्ज भी लगता है। इसी तरह डिलीवरी के अंदर भी आपको चार्ज पे करना पड़ता है। जैसे आप यहाँ पे यस बैंक का आपने स्टॉक बाय किया है और यहाँ पे आप उस स्टॉक को सेल करना चाहते हैं तो यहाँ से आप ऑल ऑर्डर के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप ऑल ऑर्डर के ऊपर क्लिक करते हैं तो ये आपका डिलीवरी के अंदर एस यस बैंक का शेयर है तो आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ से क्लिक करने के बाद यहाँ से आप बैक आएंगे। बैक आने के बाद यहाँ से आप इस स्टॉक के ऊपर सर्च करेंगे और यहाँ से आप सेल कर देंगे। सेल करने के बाद यहाँ से आपको क्वांटिटी एनएससी यहाँ पे आप कितनी क्वांटिटी बाय सेल करना चाहते हैं। जैसे, जैसे आपने यहाँ से एक क्वांटिटी बाय की थी, यहाँ से आप दो क्वांटिटी भी सेल कर सकते हैं। यहाँ से आप दो कर देंगे, लेकिन ये आपका शॉर्ट सेलिंग के अंदर चला जाएगा। इसमें आपको दोबारा से बाय और सेल करना पड़ेगा। इसलिए जितनी क्वांटिटी आपने ऐड की थी वहाँ से आप शेयर क्वांटिटी एनएससी के अंदर डाल देंगे और इसको लिमिट जितना आप लिमिट के अंदर बेचना चाहते हैं यहाँ से मार्केट भी सिलेक्ट कर सकते हैं। आप कितना मार्केट के अंदर बेचना चाहते हैं यहाँ से आप लिमिट भी सेट सेट कर सकते हैं। जैसे मैं आपको समझाने के अकॉर्डिंग इसको मार्केट कर, कर देता हूँ। जैसे मैंने पंद्रह रुपये पचपन पैसे पे बाय किया, मैं इसी के ऊपर सेल कर देता हूँ। तो यहाँ से आप सेल के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप सेल के ऊपर क्लिक कर देंगे तो ये आपका दिखा रहा है कि आपका ऑर्डर सक्सेसफुल हो गया है। आपने एक शेयर बाय किया था और एक ही शेयर आपने सेल कर दिया। यहाँ से आप ऑर्डर डिटेल भी देख सकते हैं। यहाँ से ऑर्डर डिटेल यहाँ से आप देख सकते हैं कि आपने यहाँ पे स्टॉक को सेल कर दिया, या तो आपका होल्डिंग के अंदर जीरो चला जाएगा। इस तरह से आप स्टॉक को बाय और सेल कर सकते हैं। यहाँ से होल्डिंग के अंदर आपका जीरो चला गया। यहाँ से आप यदि आप सेम डे सेल नहीं करते हैं, यदि आप डिलीवरी के अंदर स्टॉक को बाय करते हैं, टी प्लस टू डेज़ के बाद ही उस स्टॉक को सेल करते हैं, तो आपको टी पिन की रिक्वायरमेंट पड़ती है। टी पिन के लिए आपको टी पिन जनरेट करना पड़ता है। टी पिन जनरेट करने के लिए आपको सी एस डी एल की वेबसाइट पर जाना पड़ता है, वहाँ से आपको टी पिन जनरेट हो जाता है। तो वहाँ से आप टी पिन जनरेट करने के बाद वहाँ से टी पिन आपको वेरीफाई हो जाएगा। या तो आप उस पिन को हमेशा के लिए रख सकते हैं या फिर हर टाइम उसको चेंज कर सकते हैं। इस तरह से डिलीवरी के अंदर आपको zero point zero two five, intraday के अंदर आपको zero point zero two five और ज़ीरो या फिर बीस रुपये के हिसाब से आपको चार्ज लगता है और साथ में एस टी टी चार्ज भी लगता है। बीस रुपये के हिसाब से आपको पे करना पड़ता है, ये G S T eighteen percent G S T आपको पे करना पड़ता है। ये आपको जीरो बीस रुपये बाय और सेलिंग के ऊपर दोनों के ऊपर लगता है। यदि आप सेल करते हैं तो आपको एस टी टी चार्ज भी लगता है। इस तरह से आपको बाइंग और सेलिंग के ऊपर ये चार्ज लगता है। इस तरह से आप groww app में बाय स्टॉक को बाय और सेल कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना।